नमस्कार आप सबका स्वागत है आज के हमारे स्विशेश प्रोग्राम में on rolling frames entertainment तो हम आज बात करेंगे रोटरी चंदिगर शिवालिक के एक और मुहीम जो की है skill development के उपर तो क्या है कि अगर शिक्षा के साथ-साथ आप लोगों को कोई skill भी दे पाएं वो एक बहुत बड़ा gift है उन लोगों के लिए सब के लिए आज के देश की युवा के लिए हर gender के लिए भी हम कहेंगे और युवा से अगर आगे भी बढ़ें तो किसी भी उमर में हम कोई नई skill acquire करके उससे अपना रोजगार अपनी जीवनी बना सकते हैं तो रोटरी चंदिगर शिवालिक की इस skill development की मुहीम के लिए आज हमारे साथ प्रोग्राम में जुड़ी है मंजीत को और मैम रोटरी चंदिगर शिवालिक से मैम स्वागत है आपका आज किस प्रोग्राम में स्किल development प्रोग्राम जैसे की ओजस्वी ने बताया है कि एक हुनर है और एक हुनर सब के पास होना चाहिए क्योंकि एक situation life में ऐसी आती है जब आपके पास पैसा नहीं होता घर वाले आपको support नहीं कर रहे तो basically या idea मुझे आया जब मेरी maid की daughter को husband उनका पटाई करता था और उसको घर से बाहर निकाल दिया और उसके पास कुछ नहीं था बचारी के पास जब घर आई then I realized कि we need to support ladies so हमने एक skill development program शुरू करा जिसमें literacy आता है और एक हुनर आता है और सबसे पहले जो हमने project शुरू करा था जनता कॉलनी में शुरू करा था अगबारे newspapers लोगों से लेके उनको लिफाफे बनाने से खाए हमने कि लिफाफे बनाओ 50 पैसे आपके 50 पैसे हमारे ताकि जो extra कर्चा वो cover up हो जाए फिर मैंने उसको बंद करने का सोचा कि क्या 50 पैसा is hardly anything I am talking about 2004 So that is the time कि मैंने का बंद करें Ladies started crying कि नहीं जी आप 25 पैसे कर दो बंद मत करो हम जब 50 पैसे लेके market जाते हैं बड़े प्राउड़ी जाते हैं कि हम हल्दी लेके आए तब पैसे काफी सस्दा था जाला काम So then we started a skill development program है 23 sector में Government organization है on food preservation classes हमने उनको approach करा तो लेते हैं 300 rupees per individual और वो हफते Monday to Friday classes लेते हैं चार घंटे के लिए जिसमें उनको certificate मिलता from the government और उसके बाद अगर वो अपना business शुरू करना चाहें तो interest free loan मिलेगा उनको पर हमने उनको suggest करा कि आप सिर्फ सीखो जिसमें jam, pickle, ginger ale बहुत कुछ सिखाते हैं वो so ladies ने सीख लिया फिर हमने का कि हम आपको orders देंगे तो अभी orders देना शुरू करा और अभी वो एक एक lady जंता कॉलनी की कम से कम जो सबसे lazy lady है 6000 से 8000 earn कर लेती है per month so ये एक pride का moment है दूसरा skill development हमने करा है stitching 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 एक ऐसी चीज़ है सबको आता है इसमें gents and ladies दोनों involved होई हमने सबको telephone करा जिनके पास पुरानी machines है swing machines वो आप हमको दे दो free of cost तो जैसे मेरी machine थी 40 years old मैंने दी बहुत लोगों ने दी so जब machines आ गई हमारे पास हमने उनको सिखाना शुरू करा basic from mobile bags एक पर्दे वाले जैन पर्दा वाले हैं 7th sector उनसे हम cut pieces लेते थे जो वो फेंकते थे वो लेके हम mobile bag शुरू करने लगे and 5 रुपे का हम बेचते थे तो 3 रुपे हमके 2 रुपे हम रखते थे extra cost cover करने के लिए luckily एक डिनर पर हमको मिले California based businessman उसको जब बताया तो उसने का मुझे 500 mobile bags चाहिए keep in mind एक design का एक ही bag बनता था को cut pieces थे so he gave us $5 per bag that set the ball rolling so उसके बाद मुझे बैक सिखाए सब कुछ सिखाया अभी भी अगर आप चाहो तो beautiful bags from your old clothes कपड़े जो suits है सब कुछी aprons, kitchen gloves अभी भी आप order दोगे वो खुशी-खुशी बनाएंगे and at a very low cost क्योंकि जो कपड़ा है वो आप दे रहे हो यहां पर हम cut pieces ले लेते हैं यहां यह जो curtain shops हैं they have this design very big books तो design वाले हमको दे देते हैं कपड़े वो free पड़ता हमको तो stitching charges हम ले लेते हैं यह बल्टाना में अभी भी हमारा बहुत successful चल रहा है same as danta colony में successful चल रहा है जब stitching सिकाते हैं उसमें हम fabric painting भी सिकाते हैं block printing भी सिकाते हैं and फिर हमने 5 ladies जो बहुत अच्छी थी उनको हमने जलंदर बुटीक में भेजा वो हमारे friend की बुटीक थी they stayed there for 5 days free of cost and they learned the basic designer suits also so आप उनकी कुर्ती देखो बनाने के लिए suits देखो tremendous work so एक आपके पराने कपड़े भी निकल जाते हैं परदे भी निकल जाते हैं प्लस आपको कुछ चीज भी मिल जाती है and प्लस विद्वाली मेला या कुछ और करना हो वो भी आप कर पाऊगे तो मैम थोड़ा यह बताएं कि जो जितने भी हमारे skill development के candy rates हैं हम उन तक कैसे approach करते हैं या वो हमारे तक कैसे approach करते हैं से हमने इसके साथ लिटरसी ड्राइव रखा था कि थोड़ से पैसों की और पढ़ना लिखना आ जाए वो अभी हमारा process लिटल स्लो चल रहा है तो at the moment क्या है बल्टाना में भी है one lady who looks after it तो उसको contact करते हैं और जो pricing wise है that I am doing because the lady is too generous वो कहती नहीं चलो कम लगा लो ये कर लो but eventually जो effort कर रहा उसको तो पैसे मिलने चाहिए ना so basically आप जब बोलोगे आपको number दे देंगे हम तो directly बल्टाना आप contact करो then I will put the pricing part of it which is not very high I do low but I feel इसने इतनी मेनत कर देंगे मेड्स सुबह बरतंद होती है लोगों के घर में और दपैर को या रात को यह यह काम करती है so we charge but low and you can get anything made mobile bags proper good bags handbags design you can give your own aprons kitchen gloves को हमने पौना ये जो कपड़ा यूज करते हैं ना kitchen के लिए वो हमने बंद कर दी हैं के लिए तो kitchen gloves बनाती है वो आपके primary सलबार suit है उसका आपको बना देंगे and you use it rcs basically contact rcs rotary चंदीगर से वाले इसका जो description link में आपको सारे program की details और contact points मिल जाएंगे तो मैं मैं ये भी जानना चाहूंगा कैसे होता है कि over the years 2003 से आपने journey पताई और हम कहेंगे कि 17-18 साल हो गए है इस project को run करते वे कितने lives हैं जो हमें लगता है कि हम impact कर पाएं या transform कर पाएं अपने programs के तरुए एक चीज I would like to tell you all this is not a easy projects हम क्या करते हैं आज एक village में जाते हैं उनको reaction will be आज आएं बातें करके कभी ने आएंगे वापिस but you have to be continuous so Janta colony it took us six months just to convince them आपकी भलाई है आप earn करोगे आपको घर से बाहर नहीं जाना आपने पैसे नहीं करते हैं वो के बर देशु अब्यूजास क्यों दुखी करते हो हम अच्छे बले कुछ हैं husbands पटाई करते थे but six months patience proved wonderful results and lot of lives have been impacted you see the standard of living आपको कभी किसी को time में ले आप मुझे बताओ मैं उनकी जुगी जुपनियों में लेके जाती हूं you see the standard of the juggies very high standard उसी पैसो में से हमने जब solar lights उनको दी को कि उनके lights नहीं थी बच्चे पढ़ नहीं पाते थे lamp के नीचे street lights के नीचे पढ़ते थे so they said नहीं जी भी ख्रीदेंगे अब खुद ख्रीदेंगे अब वो impact आ गया है जैसे हमने account खुलवाए के यहों के कि अभी आप business कर रहे हो चलो आपका account कोलते हैं so मैंने तो 500 से शुरू कर रहा कि भाई अब 500 से कर लो कहते हैं नहीं मैं कम से कम 1000-2000 तो करो ना आप that is the standard of thinking of money wise so it's really impacted I can say from this at least 100 people are doing well जी तो वही मैं उस पर आने वाला था success stories के वारे में कि आपने तो एक तरीके से entrepreneurship promote कर दी within a segment तो इसमें कोई success stories हैं या कुछ महिला हैं या कोई कुछ भी बच्चे या कोई भी यंग्सर जिन उनको benefit हुआ हो वो आज आप से आके मिलते हैं जब बात करते हैं तो क्या बात करते हैं you see generally I make one leader in that sector तो एक leader then she takes over he or she and वो फिर run करते हैं मुझे report करते हैं just to party time की चलो कुछ खाते हैं पीते हैं सब कुछ करते हैं so that is one initiative and feedback I keep getting की देखो ये हो गया इस lady को इतना earn कर लिया इसका ये हो गया and the way of dressing up has changed you see my basic thing of skill development was हम differentiate करते हैं between maids and us poor people and us because of the physique people are not well dressed so my aim was to make them dress up so well कि हम proudly उनको साथ में बठाएं और कहें चुर आओ हमार साथ खाना खाओ so that is a slow process which is going on but I like you to meet Janta Colony and Baltana see the sense of dressing up the way they speak tutti-putti English and high standard of living very high standard of living they say maim kharchेंगी इसो दिन स्मुस्टे के पैसे में दे रही थी मैम हद होगी स्मुस्टे नहीं कहला सकते that is the impact तो maim Baltana और Janta Colony के लावा और हम कहां आपने आने वाले प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट अटावा चॉंक हमने शुरू करा है करा था पर उसमें कमरा बहुत छोटा था उनका जा मशीन वहां भी रखी हैं ने तो रोटरी चंदीगाट श्वाले का ये एक स्केल्डवाप्मेंट का बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत रहीं इप्रोजेक्ट जेहिते हैं तो आप गुल्या बना दो जाम्ग जिंजर रेल बना दो नमकीन सेमियन अबरी थेवीवरी नाइस so please promote this and this sector 23 sector में है ये government organization जी तो Rotary Chandigat Shivali का ये scale development का एक बहुत ही भेतरी program है जो की continuously चलता ही जा रहा है पिछले 17-18 सालों से और आज नहीं उचाईयों पे है बहुत बच्चों के घरवालों को रोजगार मेरा है सही माइने में अब हम कहना चाहेंगे और बहुत सारी औरते हैं विमेन हैं जिने हम कहते हैं वो बहुत self-dependent हो गई है उन्हें अपने spouses की livelihood और earning पे depend पूरे धंग से नहीं करना पड़ रहा है एक चीज़ और है जब आपके घर में जो servants हैं काम कर रहे हैं good thing give them skill development on your own make them do electrician 6 मिने का कोर्स है शाम को है दपैर को भी करते हैं वो एक प्लमबर का so that this child or the lady or the basically boys वो अपना शूरू कर दे प्लमबर, electrician, सब को चाहिए so they can take orders go for 3 hours, do the work and there's a side income for them so aim is to they should progress they should aim higher so आप प्रीज ये कोर्स करवा दी ये भी सेक्टर 38 में है I will give you the address वहाँ जाके and a very nominal payment पे electrician and plumber very important courses उसे अपने काम शुरू कर देंगे without investing please do it Thank you, thank you Manjit मैम हमारे साथ इस प्रोग्राम में जुडने के लिए और हमें रोटरी चंदीगर्श वाले के इस बहुत ही एक तरीके से मैं कहूंगा extraordinary skill development project पे बात करने के लिए so हम सभी दर्शकों से अगले प्रोग्राम में मिलेंगे और रोटरी चंदीगर्श वाले के कुछ और नए प्रोजेक्ट्स के या डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के बारे में भी आप सबसे बात करेंगे rolling frames entertainment सुनने वाले सभी दर्शकों को शुरताओं को मेरी और से हार्दिक धन्यबाद